बहुत सारे learner इन दो words को लेकर अक्सर confused रहते हैं और भी नहीं समझ पाती हैं कि कौन से word कहां इस्तिमाल करना चाहिए तो अगर आप भी इन दोनो words को लेकर confused रहते हैं तो फिर ये video आपके लिए है पहला word जिसका spelling है D-I-S-E-A-S-E इस word का sound होता है disease और इस word का मतलब होता है बीमारी लेकिन अगर हम बात दूसरे word की करें D-I-S-E-A-S-E तो इस word का sound है disease और इस word का meaning होता है मयत यानि मिरतक जिसे हम dead body कहते हैं लगता है आप समझे नहीं आइए कुछ examples देखें ताकि आप इन दोनों words को बड़े शानदार तरीके से समझ सकें आइए सबसे पहले disease के बारे में जाने इस word का spelling है D-I-C-E-A-S-E और इस word का meaning होता है मिरतक या मयत यानि dead body जैसे माल लीजे अगर आपको कहना हो मिरतक अपने पीछे अपनी बीबी और एक छोटी बच्ची को छोड़ गया तो एस sentence के लिए आप कहेंगे the deceased left his wife and one minor daughter behind him यानि मिरतक अपने पीछे अपनी बीबी और एक छोटी बच्ची को छोड़ गया यहां मैंने अपने sentence से बोला the deceased जिसका मतलब हुआ मिर्टक या मैयत माल लिजे अगर आपको कहना हो मिर्टक का वारिष कौन है या मैयत का वारिष कौन है तो ऐसे एंटेंस के लिए आप कहेंगे माल लिजे अगर आपको कहना हो मिर्टक ने अपने बेटों के लिए बहुत सारा धन छोड़ दिया तो एस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे The disease left a lot of wealth for his sons यानि अपने बेटों के लिए मिर्तक ने बहुत दौलत छोड़ गया तो friends उम्मीद करता हूं कि आपने पहले word का मिनिंग समझा कि disease का मतलब होता है मैयत या मिर्तक अगर हम बात disease की करें तो इस word का मतलब होता है बीमारी इसके पहले कि मैं कुछ examples दू यहां मैं आपको बता दू इन दोनों word का sound अलग-अलग है इस word का sound होता है disease और इसका मिनिंग है बीमारी जबकि इस दूसरे word का sound होता है disease और जिसका मिनिंग था मिर्तक या मयर आईए कुछ examples देखे ताकि आपको ये word समझ में आ सके कैंसर एक बहुत खतरनाग बीमारी है अगर आपको कहना हो डॉक्टर ने उसकी बीमारी को control कर लिया है तो इस sentence के लिए आप कहेंगे the doctor has controlled his disease यानि डॉक्टर ने उसकी बीमारी को control कर लिया है मान जीजे अगर आपको कहना हो बीमारी उसके मौत का कारड़ था तो इस sentence के लिए आप कहेंगे The disease was the region of his death यानि बीमारी उसके मौत का वज़त था या कारड़ था तो friends उम्मीद करता हूँ कि आपने समझा कि डीजीज का मतलब होता है बीमारी जबकि डीजीज का मतलब होता है मयत या मिर्तक